पति के दूसरे विवाह से आग बबूला महिला ने सौतन को पेट्रोल डालकर जिंदा जलाने का प्रयास किया। सुभाष नगर के भरोसा सेल कार्यालय में हुई इस वारदात से खलबली मच गई। प्रतापनगर पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर आरोपी महिला को गिरफ्तार किया है। पीड़ित मौसमी शेखर जोड़े कांजी हाउस चौक तथा आरोपी सविता विनोद सवाला की शांतिनगर है। आरोपी सविता का पति विनोद सवाला के फैक्ट्री में काम करता है। उसकी आपराधिक पृष्ठभूमि भी बताई जाती है। इस फैक्ट्री में पीड़ित मौसमी और सविता भी काम करते हैं। मौसमी के पति की मृत्यु हो गई है। पति की मृत्यु के कुछ समय बाद विनोद की मौसमी से मित्रता हो गई। दोनों ने लॉकडाउन के पहले 19 मार्च को शादी कर ली। दोनों को ही दो दो बच्चे होने से सविता विनोद के साथ शांति नगर जबकि मौसमी यशोधरा नगर परिसर में रहने लगी। मौसमी द्वारा विनोद से शादी करते ही सविता नाराज हो गई। उसका पति और सौतन मौसमी से विवाद होने लगा। आए दिन उनके बीच मारपीट होने लगी। सविता पति पर मौसमी को छोड़ने के लिए दबाव बनाने लगी। इससे बात नहीं बनने पर दोनों ने महिला अपराध की जांच के लिए बनाए गए शहर पुलिस के भरोसा सेल में शिकायत दर्ज कराई। भरोसा सेल विवाद को निपटाने के लिए तीनों को अपने कार्यालय में बुलाकर समझौता करने का प्रयास करने लगा। शनिवार की दोपहर तीनों को भरोसा सेल में बुलाया गया था। वहां तीनों की काउंसलिंग की गई। यह खत्म होने के बाद दोपहर साढ़े चार बजे मौसमी और विनोद भरोसा सेल परिसर में बेंच पर बैठकर चर्चा कर रहे थे। उसी वक्त सविता पेट्रोल की बोतल ले आई। उसने सौतन मौसमी के शरीर पर पेट्रोल छिड़क दिया। माचिस जलाकर मौसमी को आग के हवाले करने लगी। मौसमी का शोर सुनकर भरोसा सेल की महिला पुलिसकर्मी बचाव के लिए दौड़ पड़ी। उन्होंने सविता को दबोच लिया। इससे वह मौसमी को जलाने में सफल नहीं हो पाई। सविता को प्रतापनगर पुलिस के हवाले किया गया। पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर सविता को गिरफ्तार कर लिया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN news, nagpur.